नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दिन में सिर्फ एक बार लो और नसों की कमजोरी,नसों में सूजन, दर्द, चक्कर आना और ब्लॉकेज की समस्या का बिल्कुल कारगर इलाज हो जाएगा और आपके शरीर की बीमारियां छूमंतर की तरह गायब हो जाएंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा जो दोस्तों आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज करेगा और आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ा देगा, जिससे कि ये छोटी मोटी बीमारियां तो आपके आसपास भी नहीं आएंगी। दोस्तों, नसों में चाहे सूजन की समस्या हो या नसों में ब्लॉकेज की समस्या हो, ये इसका कारगर इलाज है। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करेगा। थायराइड की समस्या का भी एक कारगर इलाज है और आपको इस थायराइड की समस्या से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा दिलाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस औषधि, जिस सामग्री की बात कर रहे हैं, उसमें जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों मेथी दाना। और दोस्तों मेथी दाना के फायदे कौन नहीं जानता। आयुर्वेद के अनुसार मेथी अनेक रोगों की एक चमत्कारी दवा है। इनके दानों का प्रयोग मसालों के साथ साथ औषधियों को बनाने में भी किया जाता है। मेथी के दानों में खूब सारे विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं। यदि मेथी के साथ आप और एक दो नुस्खा मिला देते हैं तो इससे क्या है कि इसकी पावर और भी अधिक बढ़ जाती है और वो बिल्कुल तेजी से काम करती है आपकी बीमारियों से आपको छुटकारा दिलाने के लिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ही नुस्खा बनाकर आपको दिखाएंगे जो दोस्तों जिस नुस्खे का प्रयोग करके आपका पाचन मजबूत होगा और आपको पेट के रोगों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, ये नुस्खा इस डायबिटीज की बीमारी को भी कंट्रोल करने में आपकी मदद करेगा और इस बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन है उन सब से भी आपको बचा कर रखेगा। दोस्तों, ये नुस्खा कोलेस्ट्रॉल लेवल को सही करेगा, यानी यदि आपके शरीर में बढ़ा हुआ बैड कोलेस्ट्रॉल है, चाहे वो बैड कोलेस्ट्रॉल हो या अच्छा कोलेस्ट्रॉल, जो भी अधिक होगा, क्योंकि अधिक मात्रा हर चीज की बुरी होती है, चाहे वो आपकी इम्यूनिटी की हो या कोलेस्ट्रॉल की हो, ये उसको कंट्रोल करेगा, बैड कोलेस्ट्रॉल को डाउन करेगा, अच्छे कोलेस्ट्रॉल तक एक लिमिट तक लेके आएगा, उसको ज्यादा बढ़ने नहीं देगा, जिससे कि आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। आपके लीवर को टॉक्सिन से मुक्त करेगा, आपके लीवर को मजबूत बनाने का काम करेगा। और दोस्तों, जब आपके शरीर की मशीन मजबूत होगी तब आपका पूरा शरीर ही मजबूत बन जाएगा। हर तरह के दर्द की एक कारगर दवा है ये नुस्खा, सूजन को दूर करेगा, दर्द से आपको छुटकारा दिलाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, तो चलिए आपको बताते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि। दोस्तों, आपने क्या करना है, इस नुस्खे को बनाने के लिए एक चम्मच मेथी दाना लेना है, जैसे कि ये हमने ले लिया। अब आपने इस मेथी दाना को एक गिलास पानी में रात भर के लिए भिगो कर रख देना है, जैसे कि ये हमने रख दिया। रुकिए दोस्तों, आप वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि अभी आपको पता नहीं है कि ये नुस्खा बनाना कैसे है। आपने इसके साथ में एक टुकड़ा दालचीनी का भी या दालचीनी का पाउडर भी आप डाल सकते हैं या एक टुकड़ा भी डाल सकते हैं। आपने दालचीनी का भी इसके साथ में डाल देना है इस पानी के अंदर ही, जैसे कि ये हमने डाल दिया। और आपने अब इस पानी को रात भर के लिए भिगो कर रखा रहने देना है। अब आपने क्या करना है, सुबह खाली पेट आपने इसके अंदर आप अपने स्वाद के लिए शहद का सेवन करना चाहें, शहद मिलाना चाहें, टेस्ट बनाना चाहें तो प्रयोग कर सकते हैं। और यदि आपको मोटापे के लिए आप इसका सेवन कर रहे हैं, अपने पेट की चर्बी को पिघलाना चाहते हैं, तब आपको इसमें शहद का प्रयोग जरूर करना है। और दोस्तों आपने इसका सेवन सुबह गट गट करके पी जाना है। और खासकर यदि आपके पेट पर अधिक चर्बी है तब आप इसको उबाल कर सेवन कीजिए। उसके बाद उबाल कर ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाइए और फिर सेवन कीजिए हल्का गर्म। दोस्तों यदि आप इसका इस तरह से सेवन करेंगे तो आपके शरीर की बीमारियों का इलाज हो जाएगा। और दोस्तों आपने उस पानी को तो पीना ही है, आपने जो वो मेथी दाना रात को भिगो कर रखा था, आपने उस मेथी दाना को भी चबा चबा कर खा लेना है। और दोस्तों ये हो जाएगा आपकी सारी बीमारियों का समाधान, आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। दोस्तों इस नुस्खे के अंदर दालचीनी, मेथी दाना और शहद के गुण आ जाएंगे। आपने दिन में सिर्फ एक बार खाली पेट इसका सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे, नसों की कमजोरी, नसों की सूजन, नसों में जितनी भी ब्लॉकेज भरी पड़ी हो दोस्तों वो दूर हो जाएगी। यदि आपको खून के गाढ़ापन की समस्या है तो आपका खून पतला होगा, खून साफ होगा, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा। नसों में दर्द या दबी नस का भी इलाज हो जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।